हाथरस की अहम सुनवाई पर हमारी निगाह बनी हुई है, चर्चा लगातार हम करें, हमारे तो सहयोगी बने हैं, मगर इस बीच में आपको एक बड़ी अपडेट हम दे दें। हाथरस मामले पर हाईकोर्ट में जो सुनवाई इस वक्त चल रही है, जिसके अपडेट पल पल की रिपोर्ट के साथ में कोर्टरूम में सवाल और जवाब का दौर जारी। इस बीच में अभी तक पीड़िता की मां का बयान दर्ज किया जा रहा था, मगर पीड़ित परिवार से हाईकोर्ट ने कुछ सवाल भी पूछे हैं। हाईकोर्ट ने पीड़िता के परिवार से पूछा, क्या अंतिम संस्कार की सूचना दी गई थी? बहुत महत्वपूर्ण सवाल, क्या मौलिक अधिकारों का हनन हुआ है? सो इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच की तरफ से ये दो महत्वपूर्ण बिंदु जो इस वक्त सवाल की शक्ल में पीड़िता के परिवार के सामने रखे गए हैं कि क्या अंतिम संस्कार की सूचना पीड़िता के परिवार को दी गई और उस वक्त क्या कुछ रहा, इन तमाम चीजों को लेकर के इस वक्त जानकारी। और पीड़िता के परिवार की तरफ से जो पक्ष रख रही हैं सीमा कुशवाहा, वो इस वक्त अपना जवाब दाखिल कर रही हैं इलाहाबाद हाईकोर्ट के लखनऊ बेंच में। हमारे दोनों सहयोगी हमारे साथ बने हुए हैं, मैं आप दोनों की तरफ आऊंगा, हमारे एक्सपर्ट दो हैं मौजूद, लेकिन नरेंद्र, सवाल और जवाब का सिलसिला भी शुरू हो गया है।
बिल्कुल कोर्ट में सवाल और जवाब का सिलसिला चल रहा है और पीड़ित पक्ष ने अपना बयान दर्ज करवाया है कोर्ट में और जजों ने ध्यानपूर्वक वो सारी चीज़ें सुनी हैं जिनको लेकर खुद ही स्वतः संज्ञान कोर्ट ने लिया था कि आखिर दाह संस्कार में, अंतिम संस्कार में क्यों परिवार को नहीं बुलाया गया, क्यों पुलिस के घेरे में रात के अंधेरे में देर रात ढाई बजे लाश को ठिकाने लगाया गया। इस बात को लेकर कोर्ट आहत था। इसी मामले की सुनवाई हो रही है और इसी मामले पे पीड़ित पक्ष ने अपना पक्ष रखा है और अब अधिकारियों।
बिल्कुल बिल्कुल नरेंद्र, आपने बिल्कुल सही कहा कि कि रात के अंधेरे में पुलिस के घेरे में लाश को ठिकाने लगाया गया, बिल्कुल सही शब्दों का इस्तेमाल आपने किया है। संकेत, क्योंकि अंतिम संस्कार तो वो था ही नहीं, क्योंकि केरोसिन जैसी कोई चीज डाली गई, क्योंकि अंतिम संस्कार के लिए घर वालों को बुलाया नहीं गया, उसमें शामिल नहीं हुआ, इसलिए उसे लाश को ठिकाने लगाना ही कहेंगे। संकेत, अब ऐसी स्थिति में जाहिर तौर पर, हालांकि पुलिस अधिकारी या जो प्रशासनिक अमला है बहुत ही हाईली प्रोफेशनल लोग होते हैं, लेकिन जिस वक्त कोर्ट रूम की तरफ ये लोग बढ़ रहे थे अपनी अपनी गाड़ियों से उतर करके, बॉडी लैंग्वेज कैसे दिखी, क्या कुछ लगा कि इनके साथ में जो हल्फनामा है, जो रिपोर्ट जा रही है, उससे कोर्ट संतुष्ट हो जाएगा या घबराहट या परेशानी, कैसे इसको देखा आपने?
देखिए, जिस तरह से जिस दिन से ही हाईकोर्ट इस पूरे मामले का स्वतः संज्ञान लिया था, उसी दिन से अफसरों के हाथ पांव फूल गए थे और खासकर जो स्थानीय वहां पर जो DM हैं हाथरस के, उन पर अभी तक कार्रवाई नहीं हुई और उनकी भूमिका इस पूरे जो घटनाक्रम है कहीं ना कहीं संदेहास्पद है और लापरवाहीपूर्ण है कि आखिर उस परिवार को जिसके साथ ऐसी घटना जिसके एक परिवार के सदस्य के साथ हुई, उसको भरोसे में प्रशासन क्यों नहीं ले पाया, क्यों इस तरह की नौबत आई, ये तमाम सवाल हैं और उसके जिम्मेदार कहीं ना कहीं वहां के DM हैं।
जी।
और जो इस समय कोर्ट के हालात हैं, यहाँ पे सबसे पहले जो अपर महाधिवक्ता हैं वीपी शाही, वो पहुंचे थे और उन वो अंदर गए और कोर्ट रूम में पहुंचे और उसके बाद में DGP, प्रमुख सचिव गृह समेत तमाम अन्य अफसर पहुंचे। सबसे पहले जो मौका दिया गया है वो पीड़ित परिवार को दिया गया है और उनमें उन्होंने सबसे जो पीड़ित परिवार है, उन जो मृतका है उसकी मां ने सबसे पहले यही बात उठाई है कि उनको कोई किसी तरह की सूचना नहीं दी गई है। कोर्ट ने यह भी उनसे उनकी उनसे पूछा गया कि क्या आपको कोई सूचना दी गई थी, उन्होंने सीधे तौर पर मना किया है और सीमा कुशवाहा के माध्यम से ये सवाल जवाब का दौर चल रहा है। और यही नहीं, छोटे छोटे बिंदुओं पर कोर्ट में सवाल जवाब हो रहे हैं कि खासकर कौन वो अफसर वहां पर उस समय तैनात था जिसने ये हरकत की, किस अफसर के आदेश से ये रात में अंधेरे में अंतिम संस्कार किया गया।
ठीक है, जी जी
अंतिम संस्कार क्या, वो लाश को ठिकाने लगाने वाली बात जिस तरह से साथी नरेंद्र कह रहे थे, वो यही बात है कि लाश को आखिर इतनी रात में क्यों ठिकाने लगाया गया।
जी जी।
इस बात को कोर्ट भली बात समझ रहा है।
जी, और अपने आप में भी ये ये जी
कोर्ट ने बहुत संवेदनशीलता से इस पूरे मामले को लिया था, इसी वजह से स्वतः संज्ञान लिया और इन सभी पहलुओं पर बातचीत हो रही है।
बहुत संदेह पैदा करने वाली ये बात है अपने आप में कि लाश को ठिकाने पुलिस ने ऐसे लगा दिया जैसे जी
और जिस तरह से बंधक बनाया गया परिवार को, वो परिवार उस बात को भी कोर्ट में बता रहे हैं परिवार के सदस्य।
जी।